दोस्तों कंप्यूटर पे कभी कभी एक कॉमन प्रॉब्लम आ सकता है। हम यहाँ पे प्रिंट निकालने जाते हैं तो यहाँ पे हमें legal size का जो papersize होता है वो प्रिंटर में नहीं दिखाता। ठीक है, यहाँ पे खाली पाँच से छः ही ऑप्शन आपको मिलेंगे। आप यहाँ पे papersize में जाओगे ना तो यहाँ पर भी आपको लिमिटेड ही ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, हम यहाँ पे लेटर साइज से निकाल सकते हैं, legal size से निकाल सकते हैं, ए थ्री साइज से निकाल सकते हैं, लेकिन ये सभी के सभी ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस video में हम इसको solve करेंगे। solve करने के लिए आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल को खोल लेना है अपने कंप्यूटर का। कंट्रोल पैनल खोलोगे तो उसके बाद आपको जाना है हार्डवेयर एंड साउंड में। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे printer, डिवाइस एंड printer पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप डिवाइस एंड printer पे क्लिक करोगे तो जितने भी डिवाइसेस आपके मशीन में इंस्टॉल है वो यहाँ पे आ जाएँगे। जो भी आपका प्रिंटर है उस प्रिंटर पे आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आएँगे, उसमें से आपको प्रिंटर प्रॉपर्टीज जो है इसको सिलेक्ट कर लेना है। प्रिंटर्स प्रॉपर्टीज पे क्लिक करने के बाद आपको एडवांस का एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, उस एडवांस के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। और दोस्तों यहाँ पे ड्राइवर्स नाम से आपको एक ऑप्शन मिलेगा। नीचे आप देखिए यहाँ पे आपका जो भी प्रिंटर आपने इंस्टॉल किया हुआ है या फिर यूज़ कर रहे हो उस प्रिंटर को आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्या होता है, कभी-कभी इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम से हमारे प्रिंटर के जो ड्राइवर्स होते हैं वो यहाँ पे मिस कर जाते हैं, तो आपको प्रॉपर जो ड्राइवर्स है इनको ले लेना है। ठीक है, एक वाले नंबर पे जो ड्राइवर्स थे वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ चुके थे, वो नहीं मुझे चाहिए थे, इसलिए मैंने यहाँ पे मेरा इप्सन का जो प्रिंटर है इसमें से ड्राइवर मैंने चूज़ कर लिया है। अब इतना करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम solve हो जाएगा। आप साइज पे जाओगे ना तो यहाँ पे देखिए जो भी ऑप्शन नहीं आ रहे थे वो सभी के सभी ऑप्शन यहाँ पे आ जाएँगे। इसमें से आप कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हो और अपने प्रॉब्लम को, अपनी परेशानी को दूर कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से आप कम समय में अपने यहाँ पे प्रिंटर में आने वाला जो प्रॉब्लम है इसको solve कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार की और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए, व्हाट्सअप के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।